नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में ujjivan small finance bank को डिस्कस करेंगे, जिसके Q2 का अपडेट आया। ये स्टॉक काफ़ी लंबे समय से अंडर परफॉर्म है, लेकिन मुझे लगता है कि अगर आप इस प्राइस पे चाहें तो इस स्टॉक को एवरेज आउट या बाइंग कर सकते हैं। फंडामेंटल काफ़ी बेहतर है, लेकिन इस समय इस स्टॉक की जो टेक्निकल देखेंगे उससे पहले मैं चाहूँगा एक बार फंडामेंटल देखें। यहाँ लगभग 7800 करोड़ का मार्केट कैप है, सिक्स का प्राइस अर्निंग रेशियो है, जबकि इंडस्ट्री 12 के आसपास दिख रहा है। इसके अलावे कंपनी की वैल्यूएशन बाई देखेंगे तो सबसे लोएस्ट वैल्यूएशन पे है और रिटर्न भी थोड़ा वीक ही रहा है, हालांकि बैंकिंग सेक्टर के ही रिटर्न वीक रहे। रेवेन्यू की बात की जाए तो रिसेंट के हाईएस्ट एवर रेवेन्यू रहे, प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी की बेटर रही है। ओपीएम जो कभी बहुत नीचे था वो बेटर होते हुए दिखा है। ईपीएस कंपनी के सुधरे हैं। ईयरली रेवेन्यू लगभग 5600 करोड़ के आसपास का है। इक्विटी या बोरोइंग देखेंगे तो ये तो बैंकों के अंदर जो है आ, वो, मतलब फाइव के आसपास का जो डेट टू इक्विटी है, फाइव सिक्स तो कॉमनली है। रिजर्व के कंपेरेटिवली जो डेट होता है उसका रेशियो बनाया जाता है तो सिक्स का रेशियो बहुत ज़्यादा नहीं है। इसके अलावे प्रमोटर ने बिल्कुल कंपनी को जो है वो प्रोफेशनल के हाथों में दे दिया है। एफआई के अंदर देखेंगे तो लगभग 25% बाइंग है। इसके अलावे देखें तो डीआई के पास लगभग 7.8% बाइंग है और पब्लिक 67% इस स्टॉक को दबा करके बैठा है। और इसी पब्लिक में देखेंगे तो डॉली खन्ना का एक बड़ा नाम भी सामने आता है। तो अब इस समय मुझे लगता है कि इस स्टॉक के Q2 के अपडेट बेटर आए, जहां टोटल डिपॉजिट जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे और टोटल और कासा फाइव सिक्स परसेंट बढ़ा है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 17 और 26% के ग्रोथ दिखे हैं। इसके अलावा जो ग्रॉस लोन बुक है उसमें भी ईयर ऑन ईयर 14% बढ़ा है, डिसबर्समेंट थोड़े वीक रहे, 7% डाउन होते दिखा। और इस समय इस स्टॉक में उज्जीवन फाइनेंशियल सर्विस को तो विलय कर दिया गया है, ujjivan small finance bank को देखेंगे तो इसकी जो वॉल्यूम है 1.3 करोड़ की है, जो कि कॉमनली वॉल्यूम ही मुझे लगता है कि ये वॉल्यूम कॉमन ही है। और इस समय जो डिलीवरी है वो तो बेटर है, लेकिन ट्रेंड थोड़ा पैथेटिक रहा है काफ़ी लंबे समय से। और यहाँ अगर मैं इसके वीकली चार्ट को दिखाऊं तो <clears throat> recent के हाई से देखो, रिसेंट के हाई से स्टॉक लगभग लगभग 40% करेक्ट हो चुका है। तो ऐसे स्टॉक को आप चाहें जो ऊपर से 40% करेक्ट हुआ है, अब अगर ये इस लेवल को ब्रेकआउट करता है 62 को, तो बड़ा ट्रेंड भी दिख सकता है। अगर इस स्टॉक में बाइंग जोन या मेजर सपोर्ट की बात की जाए तो ये देखेंगे 30 से 40 के बीच का जो जोन है, ये पूरा ही जोन ऐसा नहीं है कि 40 ही, ये पूरा ही जोन एक सपोर्ट जोन है जहां लॉन्ग टर्म के लिए खरीदा जा सकता है। लेकिन शॉर्ट टर्म में बिल्कुल इग्नोर करें, शॉर्ट टर्म में ये मुझे बहुत फेवरेबल नहीं दिखता है। अगर इस सपोर्ट को थोड़ा ऊपर लेकर के आए, जो कि वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट है, फिर भी देखेंगे 3240 जैसा एक सपोर्ट दिख रहा है। तो शॉर्ट टर्म में तो मेरे ट्रेंड निगेटिव ही लग रहे हैं। शॉर्ट टर्म के लिए चाहिए तो मिनिमम जो ये पहले सपोर्ट हुआ करता था, यहाँ देखोगे ये वाला 48 के ऊपर ही लॉन्ग करेंगे, लेकिन धीरे धीरे अगर आप एकुमुलेट करना चाहते हैं तो ये एक बेटर।